सीटी में एक सिरियल केर लेडिस के मर्डर कर रहा था जब हमारी डिरेक्ट्टू को पता चला कि यह सब एक लटकी से कनेक्टेड है तब इस टोरियो और भी ज़ादा कॉम्प्रेकेट हो जाती है एक बड़ा सा रैकेट सामने आता है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको मर्सी यह 2000 की एक मिस्ट्री थिलर मूवी एकस्प्लेंट करने वाला हूँ यह मूवी अलग-अलग टरंस लेती रहती है तो अंतर इस वीडियो को ज़रूर देखेगा बीना किस देरी के एकस्प्लेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मैं कैरेक्टर कैथी को देख सकते है आज एक मर्डर हुआ था इसके इन्वेस्टिकेशन के लिए पहुच गई पहले तो इस मर्डर सिन पर कोई अलग ऑफिसर आये थे पर एक केस्प्लेंशन से ले ले लेती है इस लेडी का मर्डर बहुत ही बहरे में से किया गया था मर्डर करने से पहले उसे मेकप भी लगाय गया था उसके बॉड़ी को उसके फ्रेंड वीकी ने डिस्कवर किया था फिर कैथी जा गर वीकी से बात करती है उसे बुछती है लास्ट टाइम तुम उसे कब मिली थी विकी ने कहा हम विकी में एक बार काम के बाद एक बार में जाते है वहाँ से वन निकली और उसके बाद मैंने कभी उसे देखा ही नहीं जब वो काम परने आए उसका कोई भी पता नहीं था ये सब देखकर वीकी ज़रा वरीड हो गई थी और जब वो घर पर आये तो डारेक्ली उसका मर्डर हो चुका था कैथी उससे बुछती है क्या तुम्हें वीकी की रिलेशन्शिप के बारे में कुछ पता है क्या ऐसा कोई होगा जो उससे मार सकता है वीकी ने कहा कि ऐसा तो कोई भी नहीं था कैथी जब अपने कोवरकर के साथ बात करती है तो वह हैं पता चलता है कि जिस लेडी का मर्डर हुआ उसके बेटे है उसका हस्वर्न है और अजानक से वो घर से निकल कई थी उसके बाद डारेक्ली उसका मर्डर हो गया इसके बाद नेकसीन में हमें एक थेरविस उसके पेशन के साथ दिखाया जाता है इसका नाम था डॉमनिक डॉमनिक के साथ जो पेशन थी उसका नाम था मेलो मेलो अपनी बच्पन की कहानी उसे सुना रही थी वो कहती है जब मैं एक दिन मेरे आंट को ढूनने के लिए गए तो किसी आदमी के साथ थी उसके साथ वो इंटिमेट हो रही थी ये स्टोरी सुनाने के बाद हमें पता चलता है कि डॉमनिक और मेलो इन दोनों में इंटिमेट रिलेशन्शिप है ये पेशन्शिप के साथ होना गलत बात है पर फिर भी डॉमनिक को इसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता मेलो शक करती है कि डॉमनिक का उसके हर पेशन्शिप के साथ इसी तरीके से अफेर है पर डॉमनिक कहता है कि नहीं तुम मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट हो तुम्हारे सिवा मेरे लाइफ में और कोई भी नहीं है मेलों ने पुछा कि अगर मैं अचानक से गायब होगी तो तुम क्या करोगे डॉमनी कहता है कि मैं तुम्हें बहुत मिस करूँगा अब नेक्स सीन में कैथी मर्डर सीन को इन्वेस्टिगेट कर रही थी उसने उस लेडी के बेडरूम में एक छुपाई होई सुटकेज देखी जिसमें बहुत ही अलग-अलग चीज़े थी जैसे कि हैंड कप्स, कट्रस फेगरा इस तरीके की चीज़े रात में कैथी एक बार में आई वह उसे एक मैकेनिक मिला कैथी पुली से इससे उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता था वो उसे डरता नहीं था इस वज़े से कैथी रात में उसके साथ इंटिमेट हो की इसके बाद नेक सीन में थेरेबिस्ट को जिसका नाम है डॉमनी इसे एक अलग पेशन के साथ देखते है इसका नाम था मैरी मैरी उसे अपने बचपन की स्टोरी सुना रही थी कि मैरी मदर बहुत ही ब्यूटिफुल थी उसके फादर के गुजर जाने के बाद उसने और एक आगमी से शादी की थी मैरी और उसके स्टेफ फादर की रिलेशनशिप यह बहुत ही घटिया अजीब तरीके से थी मैरी डॉमिनिक से यह दिया है तुम यह जो सब मेरी स्टोरी सुनते हो कैसा अब सुनने में तुमें मज़ा आता है तरविस ने कहा कि मैं तुमें हेल्प करने के लिए करता हूँ और भी इन्वेस्टियेशन करने के लिए कैथी विकी के पास आये तो भाहा से उसे पता चला कि विकी की फ्रेंड थोड़े दिन विकी के साथ रही हुई थी तो कैथी बुछती है क्या उस टाइम में उस लेडी की कोई भी रिलेशनशिप थी विकी ने उसे एक आदमी के बारे में बताया जिसका नाम था गिल रेनॉल्ड और उसकी भी शादी हो गई थी इसके बाद और भी इन्वेस्टियेशन करते हुए कैथी रेनॉल्ड के पास बहुत जाती है रेनॉल्ड को अपने अफेर के वज़े से डिवास हो गया था कैथी उससे बुछती है तुम्हारे अफेर के वज़े से डिवास हुआ कैस वज़े से तुम गुस्ता थे रेनॉल्ड कहता है कि जिस रात मर्डर हुआ तब मैं मेरे फ्रेंड के साथ था इस murder से उसका कोई भी लिना देना नहीं है इसे इस बात से कुछ भी फरक नहीं पड़ता कैथी को victim के bedroom में फोटोज भी मिले थे जिसमें bondage किया हुआ था इसके बारे में वो Reynolds से बुछती है पर यह आदमी Reynolds नहीं था अब इस तरीके की अलग-अलग चीज़े करने वाली city में एक जगा थी है जहाँ पर कैथी पहुच जाती है वहाँ की security footage से उसे पता चला कि वीकी उसके friend के साथ यहाँ पर आई हुई थी इसका मतलब है वीकी उसके साथ relationship में थी कैथी इस पर बहुत ज़ादा गुसा हो जाती है वीकी को confront करती है कैथी है तुम्हें मुझे सब कुस सच सच बताना चाहिए था कैथी ने पूछा क्या और भी ऐसी कोई थी जिसके साथ तुमारी relationship थी वीकी ने और एक नाम लिया और उस लेडी का भी murder हो चुका था कैथी को इस बात पर और भी ज़्यादा गुसा आ जाता है कैथी है तुम दो murder से linked हो अब वीकी को भी अपने DNA samples विगराद देने पड़ेंगे कैथी ने पूछा जिन दोनों का murder हुआ है क्या वो एक दूसरे को जानती थी वीकी ने कहा कि हाँ वो गहती है ladies का एक secret group है जिनको एक अलग type की intimate relationship अच्छी लगती है यह सब इस group में है इनको मिलवाने का काम इनके साथ पैसो के लिए intimate होने का काम वीकी करती है कैथी को एक बात बहुत ही घटिया लगी वीकी ने उसे का कि तुहें मेरे हलात के बारे में कुछ भी पता नहीं है मैं एक ऐसे घर से आती हूँ जहाँ पर मुझे हमेशा sexually assault किया जाता था कैथी को एक सुनकर बुरा लगता है इविनिंग में वीकी एक jewelry shop में थी जहाँ पर वो मेलो से मिलती है उसे मेलो का नेकलेस बहुत ही अच्छा लगा तो उसके साथ वो रात में intimate हो जाती है नेक्सिन में डॉमनिक के बास हम मैरी को फिर से देखते है वो अपने बच्पन की स्टेफ फाइदर की स्टोरी सुना रही थी कि किस तरीके से swimming pool में उसका फाइदा उठा रही थे और उसके mother ने उन पर ध्यान भी नहीं दिया था नेक्सिन में हम देखते है कि विकी को बहुत ही guilty मैसुस हो रहा था तो कैथी को call करती है कैथी है आज रात फिर से सब ladies की party होने वाली है अगर तुम चाओ तो मेरे साथ आ सकती हो इस party में गए है जहाँ पर बहुत influential लोगों की wife स्वेगरा थी विकी कैथी से कहती है क्या कभी कभी तुम आदमियों से तंग निया जाती है दिन बर काम करती हो और फिर भी तुम्हें आदमियों को सुनना पड़ता है कैथी स्टेट थी तो कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है इसके बाद ये living room में जाकर ड्रक्स वेगरा कर रहे थे पर कैथी कोई सही नहीं लगता वहाँ से और निकल आती है जब वो case के बारे में अपने cover करके साथ discuss कर रहे थी तो उसे लगता है कि वीकी पर उन्हें नज़र रखनी चाहिए तो यही चीज वो next scene में कर रहे थे तब वी वीकी को एक अंजान आतमी का call आया वो आतमी उसे कह रहा था कि मुझे तुमसे मिलना है वीकी उसे मना कर रही थी पर उस आतमी ने कहा मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है अगर तुम नहीं आई तो मैं सब को बता दूँगा अब यह चीज बहुत ही ज़्यादा सस्फिशेस थी जहाँ पर उस आतमी ने मिलने के लिए बुलाय हुआ था कैथी भी उस जगापर पहुच जाती है एक्जैक्ली सामने की बिल्लीं के खिड़की से वो वीकी पर नज़र रख रही थी वीकी एक अज़िब से कौस्ट्यूम में आकर डांस करने लगती है डांस करते करते अचानक से उसे किसी ने शूट कर दिया कैती जब देखती है तो गिल्ड रेनॉल्टस था, वो जल्द 있어서 भागकर उसे पकरने की कोशिश करती है, पर गिल यहाँसे भाग चुका था, बाद में वीकी के पास आकर देखती है, तो वीकी अभ भी जिन्दा थी, रेनॉल्टस और वीकी अजीब तरीके का एक गेम खेल रह रात में कैथी ने विकी को बार में बुलाया आज जो भी हुआ इसके बारे में जब वो विकी से बुछ दिये तो विकी ने कहा कि ये सब नॉर्मल है रेनॉल कभी भी मुझे हड नहीं करेगा बार में कैथी को एक लड़की दिखी जिस पर वो बहुत जादा गुसा हो जाती ह और उसे जोर से स्लैप करती है विकी ने उसे बुछा कि ओ ठीक होन विकी कहती है मेरे एक सजबन ने इसके साथ अफेर किया था इसी वज़े से उनका डिवोस हुआ था रात में जब कैथी और विकी घर पर आये तो विकी कैथी से बुछती है क्या तुम मेरे साथ इंटिमे होने वाली थी पर कैथी ने उसे रोक लिया इस बात से विकी को बहुत बुरा लगता है नेक सीन में हम डॉमनिक को मेलो के साथ देखते हैं मेलो ने डॉमनिक से का कि पिछली बार मैंने मेरे बचपन की स्टोरी तुमें जुट कई थी एक्च्वल में मैं जब मेरी एंड को गई तो किसी और लड़की के साथ थी रिसेंटली मैंने इस तरीकी की रिलेशनशिप को खुद एक्सप्रियंस किया है डॉमनिक और मेलो की रिलेशनशिप थी तो इस वज़े से बहुत ही अजीब लगता है रात में कैथी को कौल आया और और एक मर्डर हो चुका था इस ब बार विकी ने कैथी से बात करते करते कहा था कि मुझे एक लड़की का नेकलेश बहुत पसंद आया और इसी वज़े से मैं उसके साथ इंटिमेट हुई थी उस नेकलेश का डिस्क्रिप्शन मेलो के नेकलेश से मैच करता है तो कैथी को पुरा शग विकी पर आ चुका था शक आने के बाओ जो सब विक्टिम्स को कनेक करने के लिए और भी बहुत सारी चीज़े थी जैसे कि उनका थेरेपेस्ट जिनका मर्डर हुआ इन तीनों विक्टिम्स का एक ही थेरेपेस्ट था और वो था डॉमनिक नेकसिन में फिर कैथी डॉमनिक से मिलने के लिए आ जाती है डॉमनिक एक्चुन में Mary के साथ सेशन में था पर यह उसे बन करना पढ़ता है और Mary यहाँ से चली कही कैथी डॉमनिक से बुशती है किया तुमारी पेशन बाइसेक्शोल थी तो डॉमनिक ने हा कहा जो भी murder हो रहे हैं इसके बीचे एक serial killer है इसके psychology के बारे में हम डॉमिनिक से बूचती है कैथी को लग रहा था कि शायद जो murder है उसे भी बच्पन में abuse किया गया होगा जनरली इस तरीके की serial killer है आदमी होते है डॉमिनिक ने कहा कि ऐसा नहीं है बच्पन में जादा से जादा लड़कियों को भी abuse किया जाता है तो शायद इस serial killer लड़की भी हो सकती है इसके बारे में जब कैथी ने अपने कोर कर के साथ बात किये तो सब को लगता है कि थेरी बहुत ही गलत है रात में हम डॉमिनिक को फिर से देखते है और उसने लड़कियों की तरह dress up किया हुआ था वो अपनी evening enjoy कर रहा था और उसे मिलने के लिए Mary आगे Mary उसे कहती है हमारे session अधोरा रह गया था अगर तुमने dress up किया है तो मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता तो उसे Dominic के बारे में सब कुछ पता था उफिर से अपने stepfather के बार में उसे बता रही थी वो कहती है हमारे बीद जो भी हो रहा था यह बहुत ही गलत था पर मैं इसे enjoy करने लग थी इस वज़े से वो बहुत ही guilty महसूस कर दी थी Nixon में लेक दे कि और एक murder हो चुका था जब Kathy वहाँ पर बहुची के murder विकी का था इस बात से वो बहुत ज़्यादा disturb हो गे रोने लग गे उसके core कर यहाँ पर बहुचते है जिसमें से एक core करने का कि बहुत ही अजीब थी अच्छा हो इसकी date हो गे इस वर Kathy उसे बहुत मार दिया जहीं जगा पर विकी का murder हुआ था यह किसी और की थी उस लेडी से पूछा जाता है तुम विकी को जानती कैसे थी उसने उनकी group के बारे में सब कुछ सच सच बता दिया उसे बुचते हैं कि विकी के साथ तुमें कुछ अजीब सा experience आया था वो लेडी कहती है एक बार विकी मुझे अजीब से place पर लिकर गई थी विकी जो उसके साथ करने वाली थी उसे अजीब लगा तो इस वज़े से वह निकल गई अब जो address उस लेडी नों ने दिया था इस जगा पर कैथी पहुच जाती है address एक gym trainer का था जहाँ पर जो भी विक्टिम से ये तीनों गई हुई थी अब इसकी investigation करने के लिए कैथी वहाँ पर पहुच गई वो trainer उसे अंदर नहीं आने दे रही थी पर कैथी कहती है अगर मैंने warrant लाया तो मैं बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाओंगी कैथी जब उसे पुछताच करने लगे तभी एक आदमी इन पर गोलिया चलाता है कैथी तो इससे बच गई थी पर कैथी के पार्टनर को गोली लग गई कैथी जल्दी से उस आदमी का पीछा करती है उसे गोली मार कर थोड़ा सा जखमी कर देती है इसके बाद हम देखते हैं कि आदमी होस्पिटल में था उसने गिल्ड रिनॉल्ड्स के बारे में कन्वेस किया था वो गहता है रिनॉल्ड्स है अपनी वाइफ को मारने के लिए मुझे बहुत सारे पैसे दिये थे इस सारी चीज़ उसने रेकॉर्ड कर ली थी अभी भी दूसरे लेडिस के मर्डर के बारे में यहने कुछ भी पता नहीं था वो आदमी जिस घर में था उस घर में जाकर कैथे ने फिर इन्वेस्टिकेशन किये वहाँ पर बेस्मेंट में अलग-अलग चीज़े थी कैमेरा के लिए स्टैंड्स विगरा थे यहाँ पर सब कुछ रेकॉर्डिंग हुआ करती थी इसके पैरलल में हम देखते हैं कि डॉमनिक मैरी के साथ था डॉमनिक मैरी को कहता है बच्पन में तुमारे और तुमारे स्टेफ फादर की बीच में जोबी हुआ इस वज़े से तुमारे मदर के साथ तुमारे रिलेशन्चिप खराब हो गई थी इसकी गिल्ड तुम अभी में महसूस करती हो नेकसिन में हम देखते हैं कि कैथी जब इन्वेस्टेशन कर रही थी तुसे वहाँ पर एक डेप मिली इस टेप में विकी, मैरी और डॉमनिंग ये तिनों इंटिमेट हो रहे थे और इसी टेप में कैथी ने उसके एक कोवरकर को भी नोटिस किया जिसने विकी के बारे में घटिया चीज़े बूली हुई थी कैथी वेस जाकर अपने कोवरकर से बात करते कैथी है, तुम्हें इन सब की सजा मिलेगी कोवरकर ने कहा कि मैं सिर्फ टेप करता था इसमें मेरा कोई भी हाथ नहीं है इस सब अरेंज डॉमनिंग की करवाता था नेक सिर्म हम देखते हैं कि मैरी और डॉमनिंग के दोनों इंटिमेट हो रहे थे मैरी फिर से अपनी बच्पन की कहाने उसे सुनाती है क्या थी है, एक दिन में और मेरे स्टेप फादर हम दोनों इंटिमेट हो रहे थे मैंने मेरी मदर की उपर आने की आवाज सुनी उसने हम दोनों को देख लिया और फिर से वो लिविंग रूम में चली की तब उसे पता चला था कि उसकी मदर ने उसका सोधा किया है इस बात से वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब थी वो आज तक इस बात का बदला लेना चाहती है और इसी वज़े से सब को वही मार रही थी ये कनफेशन करने के बाद वो डॉमनिक को भी मार डालती है बच्पन के ट्रामा की वज़े से वो एक सीरियल किलर बन गई थी कैथी को डॉमनिक के बारे में पता था तो राप में उसके पास वो पोचके तो डारेकल उसकी डेट बॉड़ी देखती है घर में डॉमनिक का डॉक था जो कैथी पर हमला कर देता है कैथी ने उससे लड़कर बाहर बन कर दिया तभी वहाँ पर मैरी आगे मैरी के हाथ में गन थी मैरी ने कैथी पर गोली चलाए वो उसके पास आकर बेट जाती है उसे मारने वाली थी तबी कैथी ने चाक को लेकर मैरी को मार डाला इसके बाद next scene में देखते हैं कैथी विकी के घर बर आई हुई थी विकी ने कैथी से एक बार कहा था कि बचपन में उसे हमेशा घर में अब्यूस किया जाता था कि ने कैथी को ये भी कहा था कि अपनी छोटी सिस्टर को अपनी जगा उपर ओछोड़ कर वहाँ से निकल आई थी इस वज़े से ओग गिल्टी महसूस करती थी क्या थी अब विकी की सिस्टर को बचाने के लिए सोशल वर्कर के साथ उसके घर बर पहुँच गई विकी की सिस्टर को कुछ क्वेशन पूछे गए और उसे उस घर से बचा लिया गया विकी की सिस्टर को भी घर में अब्यूस किया जा रहा था इसे के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्पेंशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोगी के साथ तब तक लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया